हेलो बच्चों, वेलकम टू PVRstudy. कक्षा नौ की मैथमेटिक्स की क्लास शुरू हो चुकी है। बेटा class9 में आपने 12.2 स्टार्ट किया था और क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कल हो चुका था पहला ना। आज आप सेकंड नंबर क्वेश्चन से पढ़ेंगे। ध्यान दीजिए स्क्रीन पर, क्वेश्चन आपको दिख रहा है ना, इसमें एक चित्र बना है, चतुर्भुज दिख रहा है ना, क्वाड्रेटरल बना है। कह रहा है कि चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। Find the area of quadrilateral A B C D, sides are given. English में ऐसे बोलेंगे ना, भुजाएँ दी गई हैं जिनमें A B three centimetre, B C four centimetre और C D four centimetre, D A five centimetre और A C five centimetre are given. Okay, चलिए मैं एक फिगर बना के आपको दिखाता हूँ। इसमें मैं आपको एक आइडिया बता दूँ बच्चा बाबू भैया, इसमें दो त्रिभुज आपको दिख रहा है, एक ए बी सी, एक ए सी डी या ए डी सी। दोनों त्रिभुज का अलग-अलग एरिया निकालोगे, उनको जोड़ दोगे और वही क्वाड्रेटरल का एरिया हो जाएगा। ठीक है, दोनों त्रिभुज अलग-अलग प्रकार के हैं, एक समकोण त्रिभुज है और एक विषमबाहु त्रिभुज है। तो एक में आप one upon two base into height वाला फार्मूला लगाओगे और दूसरे वाले में आप हीरोन का सूत्र लगाओगे। ये फिगर आपको दिख रहा है ना, ध्यान दीजिए, वही मैंने बना लिया है ए बी सी और आपका ए डी सी। ठीक है, तो पहले इस वाले चित्र का आप क्या करेंगे, एरिया फाइंड करेंगे, इसका भी एरिया फाइंड करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ए डी सी का क्षेत्रफल। लिखिए area of quadrilateral A B C D equal area of triangle A B C plus area of triangle A D C. देखिए फिगर बन गया, जो मैंने कहा वो लिख दिया गया। ठीक है, ओके। अब साथियों हमें ये देखना है कि जो त्रिभुज ए बी सी है ये समकोण त्रिभुज है भी या नहीं है। त्रिभुज ए बी सी जो इसमें दिख रहा है ये समकोण है या नहीं है। इसको हम ट्राई कर सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय लगा करके। अगर पाइथागोरस का प्रमेय लागू होता है तो लिख देंगे त्रिभुज ये समकोण है और फिर उस अकॉर्डिंग इसका फार्मूला लिखेंगे। अगर नहीं है ये समकोण त्रिभुज तो फिर हम इसमें भी हीरोन सूत्र लगाएँगे। तो चलिए इसको पहले हम ट्राई कर लेते हैं। ठीक है, पहले इसको टेस्ट कर लेते हैं। त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में इसमें हम मान लेते हैं कि कोण बी क्या है, समकोण है। ठीक है, अगर कोण बी समकोण है तो आपका आधार ए बी हो गया प्लस बी सी लंब हो गया, ए सी कर्ण हो गया। तो मान लेते हैं इसमें क्या है भैया बाबू, इसमें कोण बी बराबर नब्बे है हम मान रहे हैं। तो इसमें आपका ए सी का स्क्वायर इक्वल ए बी का स्क्वायर और प्लस ये बी सी का स्क्वायर होना चाहिए। ए सी का वैल्यू फाइव दिया है, ए बी थ्री दिया है और बी सी ये भी फाइव दिया था, फोर दिया था। ठीक है, ओके, ये ट्वेंटी फाइव, ये नाइन प्लस सिक्सटीन। अगर यहाँ से आप देखो तो ये बराबर आ रहा है, यानी इस पर पाइथागोरस का प्रमेय अप्लाई हो रहा है। सो बी कैन से हम कह सकते हैं कि ट्रायंगल ए बी सी क्या है, एक समकोण त्रिभुज है और कोण भी नब्बे है। ठीक है, ये लिख सकते हैं। तो इसे आप चाहें तो कर लीजिए बीच में या ना करिए। नीचे लिखिए, उपरोक्त त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लागू हो रहा है, अतः यह एक समकोण त्रिभुज है। अब समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर लगा दीजिए और लगाने के बाद इसका क्षेत्रफल निकाल लीजिए अलग से। ठीक है, इसका क्षेत्रफल एक बार निकाल लीजिए, एक बार इसका निकाल लीजिए, दोनों का रख के जोड़ दीजिए। नीचे लिख लीजिए, लिखिए जल्दी से, उपरोक्त त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय लागू हो रहा है, अतः यह एक समकोण त्रिभुज है, अतः यह एक समकोण त्रिभुज है। अब अब समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो बी इंटू एच, यानी बेस इंटू हाइट। ठीक है, ध्यान रहे आपको, जितना मैंने बोला हिंदी उसको लिख जरूर लेना लिख के नीचे। ठीक है, तो देखो बेटा बाबू भैया, इसमें one upon two base, base इसमें थ्री है, थ्री यानी बी ए बी, हाइट यानी B C, B C four है, ये दो से कट गया तो सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। कितना आएगा? छः सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी त्रिभुज ए बी सी कितना आया? छः सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, ये आपका हो गया पहला। अब ए सी डी का क्षेत्रफल निकाल लो, ए सी डी का एरिया फाइंड कर लीजिए। इसको मिटाता हूं मैं, जल्दी करिए। इतना करने के बाद नीचे जो बोला लिख के फिर इसको लिखना, ये निकल गया, इसको याद रखना, अभी लास्ट में जोड़ देंगे। चलो अगला देखिए, ट्रायंगल ए सी डी का क्षेत्रफल निकालेंगे। इसमें एक चीज आप समझ लीजिए कि ट्रायंगल जो ए सी डी है या ए डी सी, ये एक समकोण त्रिभुज नहीं है, न समबाहु है न समद्विबाहु है। हम्म, समद्विबाहु तो है, हाँ समबाहु नहीं है, न समबाहु है न समकोण है। तो ऐसी स्थिति में इसमें हम हीरोन का सूत्र लगाते हैं। ठीक है बाबू, हीरोन का फार्मूला लगाएंगे, हीरोन फार्मूला से ही इसको निकाला जा सकता है, बाकी और कोई तरीका नहीं है। तो ये होता है S into S minus A, S minus B, S minus C. ध्यान दीजिए, इसमें ए बी सी का आपका तो सारा मान दिया है, आपको दिख ही रहा तीनों, ए मान लो इसको बी इसको सी, लेकिन यस का मान नहीं दिया है। तो भैया बाबू इसमें यफ निकाल लो छोटा सा कहीं, यस का मान निकालोगे कितना आ जाएगा भाई, A plus B plus C होता है ना, अपान टू होता है, तो दस चार चौदह बटा दो बराबर सात सेंटीमीटर। ये आ गया आपका सेमी पेरीमीटर यानी अर्ध परिमाप। अब ये सात आ गया, अब इसको हम हल कर सकते हैं आराम से इजिली। ठीक है, यस का वैल्यू सेवन, सेवन माइनस, चलो हम ए सी को पहली भुजा मान लेते हैं, ए सी को, तो ये पाँच है, एस माइनस बी, यस का मान सात है। ए डी को दूसरी मान लो तो ये भी पाँच है, यस का मान फिर सेवन है माइनस डी सी को तीसरी मान लो तो ये चार है। हल कर लो, कितना हो जाएगा? Seven into two into two under root में इक्कीस आएगा बाबू, कितना आएगा? इक्कीस आएगा, टू रूट इक्कीस आएगा। और ट्वेंटी वन का अगर हम वर्गमूल निकालेंगे तो ये वर्गमूल दशमलव में लगभग आएगा फोर पॉइंट फाइव एट के समथिंग आएगा। आप वर्गमूल निकाल के देख लेना ट्वेंटी वन का, इनका आप गुणा कर दीजिए तो आपका ये नाइन पॉइंट वन सिक्स सेंटीमीटर के लगभग आएगा। समझ में आया? देखिए आपको लास्ट तक क्लास देखना चाहिए, बीच में मिस नहीं करना चाहिए। अगर बीच में आपने मिस कर दिया तो आप इसी गड़बड़ी में ही अटक जाएँगे, तो इसलिए पूरा देखना चाहिए, ठीक है? ओके, अब ये 9.16 आ गया, एक आपका पहला क्या आया था? ओनली सिक्स आया था। चलिए फाइनल लिख लेते हैं, जल्दी करिए। चलिए हो गया डन। चलो नाइन पॉइंट वन सिक्स आया है, याद रखना। क्या आया है? Nine point one six. Okay ठीक है। ए बी सी का क्षेत्रफल छः सेंटीमीटर, ये 9.16 सेंटीमीटर का स्क्वायर, फाइनल में नौ छः पंद्रह दशमलव वन सिक्स सेंटीमीटर का स्क्वायर। देखिए ये मान लगभग में होता है क्योंकि जो वर्गमूल निकाला था वो लगभग में आया था। अगर आपने सार्थक अंक और कोटिमान पढ़ा है तो उसके अकॉर्डिंग अगर इसे हम लगभग अबाउट में लिखें तो 15.20 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर आ रहा होगा, ठीक है। नियरेस्ट टेन, नियरेस्ट टेन में इसको चेंज कर दिया। आप ये भी लिख सकते हो, ये भी लिख सकते हो, कुछ भी आप अप्रोक्सीमेट वैल्यू आती है, ये हंड्रेड परसेंट मतलब करेक्ट नहीं होती है, ठीक है। तो बुक में हो सकता है आपके ये नीचे वाला दिया हो या ऊपर वाला दिया हो, कुछ ना कुछ दिया होगा। ये आपका क्वेश्चन डन हुआ, इसमें कोई डाउट है तो बताओ, नहीं ना? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़े। चलो अगला क्वेश्चन देखो, तीसरा, जल्दी बच्चों दस मिनट से ज़्यादा तो आप लोग पढ़ते नहीं हो भाई, तो अगला क्वेश्चन हम आपको अगली क्लास में दिखाएँगे, कमेंट करके बताना, ठीक है, टेंशन मत लेना। अगर आप पूरा क्लास एक साथ पाना चाहते हैं तो PVRstudy ऐप डाउनलोड करिए, उसमें आप एक एक घंटे की क्लास देख सकते हो, एक एक प्रश्नावली सिर्फ एक वीडियो में खत्म। तो आप PVRstudy ऐप जरूर डाउनलोड करें और देखते रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। जय हिंद।